नमस्कार, सिटी पोस्ट के इस खास पेशकश में आपका स्वागत है। मैं हूं shrikant pratyush. आपको पता है कि देश के जाने माने चुनावी रणनीतिकार jdu के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष Prashant Kishor अब jdu से बाहर होने वाले हैं, क्योंकि मुख्यमंत्री nitish kumar ने उनको बाहर का रास्ता दिखाने का मन बना लिया है। कल ही उन्होंने बयान दिया था कि जिस तरह से पार्टी लाइन से हटकर वो लगातार ट्वीट कर रहे हैं, बीजेपी के नेताओं पर निशाना साध रहे हैं, उनके लिए पार्टी में कोई जगह नहीं है। और उसके बाद जिस तरह से Prashant Kishor ने nitish kumar पर जोरदार हमला बोला है, उसके बाद अब सुलह की कोई गुंजाइश नहीं बची है। ऐसे में सवर्ण सेना के अध्यक्ष भागवत शर्मा Prashant Kishor के पक्ष में खुलकर सामने आ गए हैं। क्या Prashant Kishor के बारे में जो मुख्यमंत्री nitish kumar ने कहा कि अमित शाह के कहने पर उनको लिया पार्टी में और वो न्यूसेंस कर रहे हैं,
मतलब अब nitish kumar जी को अब ब्राह्मणों की आवश्यकता नहीं है ना। साफ nitish kumar जी कहते हैं सवर्णों की उन्हें आवश्यकता नहीं है। आप तो ओपनली बता रहे हैं कि आपको सवर्णों की आवश्यकता नहीं है। मतलब आप अमित शाह कहेंगे तब आप बिहार में आप ब्राह्मण को अपने साथ रखेंगे। आप साफ साफ कहिए कि बिहार में आपको सवर्णों की आवश्यकता नहीं है, ब्राह्मणों की आवश्यकता नहीं है।
इस, इससे कहाँ संदेश जाता है कि वो ब्राह्मणों के विरोधी हैं? आप कैसे कह सकते हैं?
ये और नहीं तो क्या है? आप Prashant Kishor को जिस तरह से जलील करने का काम कर रहे हैं, ये क्या है? ये बिहार के सवर्णों का अपमान है, बिहार के ब्राह्मणों का अपमान है। आप nitish kumar जी से हम क्या पूछना चाहते हैं, और ये हम जानकारी हम ये पर्सनली व्यक्तिगत तौर पर मैं जानना चाहता हूं कि क्या nitish kumar जी Prashant Kishor यादव होते, कुर्मी होते, कुशवाहा होते या दलित होते, तो आप जिस तरह से उनके साथ ये बर्ताव कर रहे हैं, आप करते हैं उनके साथ? ये सरासर इनकी नौटंकी है। ये हमेशा से सवर्णों को जलील करने का काम किए, खास करके ब्राह्मणों को। nitish kumar जी इसको बंद कीजिए। अगर आपको ब्राह्मण वोट की आवश्यकता नहीं है तो बिहार के सवर्ण निर्णय लेने पर विवश हो जाएंगे।
लेकिन जिस तरह से Prashant Kishor पार्टी लाइन से अलग हटकर सीसीए को लेकर, एनआरसी को लेकर लाइन ले, ले रहे थे, उससे तो पार्टी असहज महसूस कर रही थी और शायद इसीलिए nitish kumar ने कहा कि ये ठीक नहीं है।
ये व्यक्तिगत तौर पर उनका मामला है, वो इज्जत से भी बात करें, ये जलील करने की जो हरकत है, उनके पार्टी के जो छुटभैये नेता हैं, दो कौड़ी के जो लोग हैं, सुशील मोदी जो, जो Prashant Kishor के पैर छूने के लिए लायक रहते हैं, वो बताएंगे बिहार के ब्राह्मण को औकात में रहें और औकात में रह के बात करें। अगर उन्हें ब्राह्मण वोट की आवश्यकता नहीं है तो खुल के बताएं। हम जो हैं, हम निर्णय लेने में विवश हैं, इस तरह की हरकत बर्दाश्त नहीं की जाएगी।
nitish kumar पार्टी के सुप्रीमो हैं, उन्होंने अपने पार्टी के एक नेता के खिलाफ पार्टी लाइन से अलग हटकर काम करने के कारण कार्रवाई की है। आप इसको ब्राह्मणों से क्यों जोड़ रहे हैं?
अरे ये सरासर वही तो है, उनके पार्टी के जो लोग हैं, जिस तरह से Prashant Kishor को जलील करने का काम कर रहे हैं, ये एक ब्राह्मण का अपमान है। और हम उन्हें बताना चाहते हैं, जो ब्राह्मण पूजा कराता है वो श्राद्ध भी कराता है। nitish kumar जी ये याद रखिए, Prashant Kishor कोई प्रखंड और कोई जिला के लिए सीमित नहीं है, पूरे देश स्तर पे हैं, एक बड़े रणनीतिकार हैं। एक बड़े रणनीतिकार को अगर वो आपके दोनों का, आप दोनों का दिल नहीं मिल रहा है तो आप इज्जत से बात कर सकते हैं, आप उन्हें हटा सकते हैं, लेकिन जलील करने की जो आप हरकत किए हैं ये बर्दाश्त नहीं की जाएगी। और बिहार के सवर्ण आपसे बहुत नाराज हैं। पिछले दिनों इन्होंने अनंत सिंह को एक साजिश करके लिपि सिंह के माध्यम से जेल में भेजने का काम किया। अब देखिए बिहार में जो नरेंद्र सिंह और सुमित कुमार सिंह जो सवर्णों के सबसे अच्छे नेता माने जाते हैं, सवर्ण आंदोलन गरीब सवर्णों के आरक्षण में भरपूर उन्होंने सहयोग किया है, उन्हें झूठे मुकदमे में फंसाने की कोशिश कर रहे हैं। ये क्या कर रहे हैं? nitish kumar जी सरासर ये बतला रहे हैं कि हमें बिहार में सवर्णों की आवश्यकता नहीं है। आप खुलेआम एक स्टेटमेंट दीजिए ना, हम निर्णय लेने के लिए तैयार हैं, जो हमारे साथ रहेगा हम उसके साथ रहेंगे।
लेकिन भागवत, जहां तक अनंत सिंह की बात आपने की, तो जो भी आपराधिक छवि के लोग हैं वो कास्ट हीरो हो गए हैं क्या? उनको कास्ट से जोड़कर देखा जाएगा उनके खिलाफ कार्रवाई को?
नहीं, कास्ट की बात नहीं है। अब अगर अनंत सिंह पहले अपराधी नहीं थे, पहले क्रिमिनल नहीं थे, बिहार की जनता जान रही, हम जान रहे हैं, आप सब लोग जान रहे हैं कि एक प्लानिंग करके गेम के तहत फंसाया जा रहा है लोगों को। अनंत सिंह पहले उस समय अपराधी नहीं थे, जब 110 विधायकों को बंद कमरे में लाया जाता था, अनंत सिंह को एक बाहुबली के तौर पर इस्तेमाल किया जाता था, उस समय अनंत सिंह अपराधी नहीं थे, बाहुबली नहीं थे। अब सुमित कुमार सिंह पहले क्रिमिनल नहीं थे क्या? सुमित कुमार सिंह पहले धोखेबाज नहीं थे? आज सुमित कुमार सिंह को एक साजिश के तहत फंसाया जा रहा है। ये सरासर नौटंकी है।
क्या सुमित कुमार सिंह का पहले भी ऐसा रिकॉर्ड है?
अरे बिल्कुल, वो साफ छवि के लोग हैं, एक साफ छवि के इंसान को फंसाने की कोशिश की जा रही है, उनकी छवि को धूमिल करने की कोशिश की जा रही है। इस साजिश को nitish kumar को बंद करना चाहिए।
ये तो पुलिस ने कहा है कि उसकी जांच में आरोप सही पाए गए हैं और उनका संबंध है जो बहरूपिया है, जो लोगों को ठगता है नौकरी देने के नाम पर, उससे उनका संबंध है। सीडीआर की जांच कराई गई है।
देखिए, यह साजिश है, हम लोग अब बच्चे नहीं हैं, बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं। यह एक दबंग नेता के इशारों पर सब किया जा रहा है और हम लोग को बहुत अच्छे तरीके से पता है कि उनसे कैसे निपटना है। अगर हमारे समाज को, सवर्णों को, ब्राह्मणों को दबाने की कोशिश की गई तो हम मजबूती से अपने लोग के साथ हैं।
कौन ऐसा दबंग नेता है जिसके इशारे पर किया जा रहा है?
समय आने पर उनके बारे में भी हम बताएंगे, उनके बारे में भी बताएंगे, उनके बारे में पुख्ता जो सबूत हम लोग जुटा रहे हैं। ये जिस तरह से ये हरकत कर रहे हैं, एक युवा नेता को दबाने की कोशिश कर रहे हैं, Prashant Kishor की छवि को धूमिल करने की कोशिश की जा रही है, Prashant Kishor को जलील किया जा रहा है, ये हम बर्दाश्त नहीं कर सकते। खास करके हमारे सवर्ण सेना के लोगों ने, हमारे कार्यकर्ताओं ने हमें पे दबाव बनाया कि Prashant Kishor को ये जलील किया जा रहा है, एक ब्राह्मण को जलील किया जा रहा है, ये हमें, हम नहीं बर्दाश्त कर सकते।
तो आपने देखा कि सवर्ण सेना जो लगातार चुनाव के पहले सुर्खियों में थी, नेताओं की नकेल कसने के लिए, नेताओं को अपने क्षेत्र में जाने से रोकने के लिए जो चर्चा में थी सवर्ण सेना, उसी के ये मुखिया हैं। और ये कह रहे हैं कि जिस तरह से सरकार और पुलिस कोशिश कर रही है सवर्णों को फंसाने की, झूठे मुकदमों में उन्हें आगे बढ़ने से रोकने की, ये बर्दाश्त नहीं करेगा सवर्ण सेना। सवर्ण सेना आगे क्या करने वाला है ये तो आने वाला वक्त बताएगा। लेकिन अभी आपको बता दूं कि Prashant Kishor का jdu में वापसी अब संभव नहीं है, उनका बाहर जाना तय है।
Prashant Kishor जो nitish kumar के लिए चुनावी रणनीति बना रहे थे, अब किसके लिए बनाएंगे चुनाव की रणनीति, ये तो आने वाला वक्त बताएगा। अभी तक Prashant Kishor ने खुलासा नहीं किया है, लेकिन नरेंद्र सिंह और उनके बेटे सुमित सिंह दो फंस गए हैं मुकदमे में, उनके खिलाफ गिरफ्तारी का वारंट जारी हो गया है। पुलिस कह रही है कि दोनों फरार हैं, खोजबीन की जा रही है, कभी भी गिरफ्तार हो सकते हैं। और आप देख ही रहे हैं कि अनंत सिंह जेल के शिकंजों के पीछे हैं और उनके लोग भी कह रहे हैं कि उनको सरकार ने फंसाया है, बझाया है। सच्चाई क्या है ये तो आने वाला वक्त बताएगा या जांच के बाद पता चलेगा। लेकिन Prashant Kishor का मामला अब तुल पकड़ने लगा है और जो विपक्ष है, जो Prashant Kishor की वजह से हमेशा मात खाता रहा है, अब Prashant Kishor के nitish kumar से नाराज हो जाने के बाद उनके पक्ष में पूरी तरह से खुलकर खड़ा हो गया है। इसका आने वाले चुनाव पर क्या असर पड़ेगा ये तो चुनाव के बाद पता चलेगा। आपको ये खबर अच्छी लगे तो दोस्तों के साथ इस वीडियो को खूब शेयर करिए। अगर आपने अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। आपका सहयोग समर्थन सिटी पोस्ट के लिए बहुत मायने रखता है।